न्यूस एटीन इंडिया आपको बता रहें तौकीर रजा का ये विवादिक बयान हमला अगर हुआ तो जान ले लेंगे जान लेने से भी नहीं चुकेंगे हालदवानी इंसा और उसके बाद मौलाना तौकीर रजा का ये भड़काने वाला बयान अब सामने आया है और वही अलदवानी इंसा के बाद प्रशासन पूरे आक्शन बोट में दिखाई दे रहा है सीसी टीवी फुटेच के आधार पार उपद्रवियों के तलाश की जा रही है गाईयों के खिलाफ कड़ी से कड़ी कारवाई की जाएगी जो हमारे देश का कानून है उसको बहाल किया जाएगा आज चीश सेकर्टी मैडव मौर हमने सारी समीशा की है अस्पताल गए वहाँ जो गायल एडमिट हुए हैं उनका हाल चाल पूछा गया और अभी यहां ठाने पे आके डामेज हमने एसरस किया है तो अभी सिती थोड़ा तनावपून है लेकिन नियंतर में है और हमने DMSP के साथ और EDG Law and Order हम सब लोगोंने मीटिंग कर ली है और मुझे विश्वा से जल्दी ही शान्ती व्यवस्था को बहाल करने के लिए और इस उपद्रव के पीछे जो भी शराती तत्य थे अंटी सोशल एलमेंट्स थे और अलदवानी में जिस जगव पर हिंसा हुई उसी इलाखे में कई ऐसी चीज़ें खैमरे में कैद हुई है जो कि हिंसा की साज़िश से सीधे सीधे जुड़ी है आपको News 18 इंडिया की एक्स्क्लूजिव ग्राउंड रिपोर्ट दिखाते है पूरे इलाके में कर्फ्यू है मैं तस्विर दिखाऊंगा कर्फ्यू की देखें विए पूरी गली है जहां से भीड़ आई थी इन गलियों में अब संदाटा पसरा हुआ है दूर आपको एक पुलिस की वेंड दिखाई देगी जो वहां से एनौन्स करते हुआ रही है सेवाओं को बादित रखा गया है ताकि लोग सोशल मीडिया का इस्तेमाल ना करें गलत तरीके से किसी भी अफवा को पनपने देखें और इसलिए सरकार की तरफ से प्रशासन की तरफ से पुलिस की तरफ से कोशिश की जा रही है कि जल से जल जो लोग जो उगदरवी इस तरह से वापर हिंसा की गई यह आप देखें पैट्रोल बम फेकता हुआ यहाँ पर उपदरवी इस तस्वीर में पूरी तरह से दिखाई दे रहा है आप प्रशासन कभी यह कह रहा है कि पुलिस की टीम के ओपर हमला यह जो किया गया था यह पूरी बगाईदा एक अब इन्ही उपदरव्यों को यह जो आपको इन फुटेज में दिखाई दे रहे हैं इन्ही की तलाश अभी इस वक्त की जा रही है पैट्रोल बम का इस्तिमाल मतलब प्लानिंग पहले से रही होगी इन लोगों की जरूर और आप यह जो हिंसा की साजिश हलदवानी के अं से चाहे वहाँ पर बाइक थी गाडियां थी पुलिस की टीम का कोई शक्स था सब कुछ आग के अवाले कर दिया गया और अब तो प्रिशासन भी इस बात को मान रहा है कि यह जानलेवा हमला था बाकाइदा यह साजिश थी कि जितने भी वहाँ पर अधिकारी पहुंचे व अब एक-एक उपद्रवी की पैचान की जाएगी यह प्रिशासन की ओर से सरकार की तरफ से कहा जा रहा है और अब इन्हीं उपद्रवियों को पैचानने का काम भी किया जा रहा है क्योंकि यह जो वीडियो फुटेज है यह प्रिशासन की तरफ से ही जारी किया गया है ता न सर्फ पत्थर फेका गया हैं तस्वीरों में पत्थर फेकते तो आपको उपत्र भी दिखाई देने हैं लेकिन पेट्रोल बम तक का इस्तिमाल किया गया और जाहिर सी बाते वो पहले से तयार करके रखा गया होगा कि अगर ऐसी इस्तिती आती है और अगर प्रशासन वहाँ पर पहुंचता है बुल्डोजर की कारवाई होती है तो फिर जवाब ऐसे ही दिया जाएगा उसी से जुड़ी हुई ये सारी तस्वीरे न्यूज एटीन इंडिया इस वक्त आपको दिखा रहा है दिपक बिष्ट ने आपको ग्राउंड जीरो की तस्वीर भी दिखाई कि जब वहाँ पर थोड़ी इंसा ठंडी हुई तो उसके बाद भी कैसे बाइक जल रही थी, मोटर साइकल जल रही थी, गाड़िया वहाँ पर जल रही थी दिपक बिष्ट इस वक्त मेरे साथ जुड भी रहे है, उनका में सीधा रूख खाल लेती हूँ, दिपक अभी के जो हालात है पहले उसके बारे में भी जरा बताईए, सब कुछ कंट्रोल में है अब देखे, आज जो दिन है वो अभी तक कंट्रोल में कहा जाएगा, कोईकि आज सुबह से, आज शुक्रिवार था, जो जुमी की नमाज होती है, वो अता के जाती है, लेकिन पूरा जो रूट था, वो पूरी तरह से कर्फ्यू वाला नजर आया, और अब भी मेरे पीछी की तस्वीर दिखाए देगी, आपको पुलिस कर्वी साधी वर्दी में यहाँ पर दिखाए दे रहे हैं, उनके अलावा और यहाँ पर कोई भी नहीं है, नहीं कोई निकल सकता है, कोईकि कर्फ्यू घोशित इलाका है, और बनबुल पूरा में जिस तरह से थाने को जलाने की कवायत का है, या फिर वहाँ जलाने की, या फिर मार्क्रीट और पत्राओ करने की, यह सब जो यहाँ पर बनबुल पूरा इलाका है, उसके आसपास का एरिया में हुआ था और इसके बाद से ही, आज की इस्तिती अभी तक सामान ने बनी हुए, और ऐसे में लेकिन जो है, जो बच्चे को दूद की जरूवत है, वो यहाँ पर हो चाहते है, लेकिन अभी तक खलाल प्रशासन की तरफ से इसा कोई रिलीफ नहीं दिया गया है, लेकिन यह कहा जा सकता है कि एक दिन और यहाँ पर कर्फूस ही तर से रहेगा, मौत का आक्रा क्या आधिकारिक तो हुआ है, प्रशासन का कहना है कि जब तक क्लिरिफिकेशन नहीं आता, हॉस्पिटल से रिपोर्ट नहीं आती, वो पूरी तरह से अभी क्लिर नहीं कर सकते, लेकिन दो मौत अब तक हुई है, यह दो लोग कौन है, इनके बारे में इन्वस्टिकेशन की जा रही है, वही ए इसे लोगों को पुलिस सराश रही है, जो उस वक्त वहाँ पर मौझूद थे. पुलिस ने जो फुटेश दिखाया है, उसमें साफ तरह पर ये मान लिया जा सकता है, कि इन्वस्टिकेशन अगर होगी, जाच होगी तो इन लोगों को डिटेंट किया जाएगा, और ये वो लोग हैं जो विरोध कर रहे थे, विरोध करने का जो उनका तरीका था, के अरावा, इसमें कई ऐसे लोग शामिल हो सकते हैं, जिन्होंने इसे यहाँ पर फंड किया हो, या फिर कुछ इस तरह की चीज़ें जो सामने आएंगी, वो सब इन्वस्टिकेशन का पार्थ होगा, लेकिन बढ़ी खबर इसी भी जो मिल दर्शकों को पहले बदा दे हैं इनसे लगाए जाएगा उपद्रवियों के उपर, तो कितने सक्ट एक्शन की तैयारी की जारी है प्रशासन की तरफ से, वो इससे समझा जा सकता है, अब इनसे के तैयत इन उपद्रवियों के उपर कारवाई की जाएगी, यह बहुत बड़ी खबर, हालदवानी इंसा माम इनसे जुड़ी हुए इस वक्क की हम आपको बता रहें, जब उपद्रवियों के उपर, एनसे लगाने की तैयारी की जारी है, आगे की कारवाई एनसे के तैयत की जाएगी अब इसके बाद जो हमें पुलिस की कारवाई करनी है, वो कारवाई की जाएगी, जैसा मैंने बताए, लोगं को चिन्हित किया जाएगा, और इनके खिलाफ सक सक जो हमारा एनसे है, नाशनल सेक्यूरिटी एक्ट, उसके तहत इनके खिलाफ कारवाई की जाएगी और में देखिए नगर निगम और पुलिस की टीम हलदवानी में सरकारी जमीन पर बनी मस्जित, और मदर्स्ते को तोड़ने के लिए बस पहुँची हुई थी, अवैद निर्मार पर प्रशासन का बुर्डोजर चली रहा था कि महाँ पर रहने वाले लोग बुरी तरह से पुलिस की टीम के उपर ये अंदा दूंद पर्थर बरसाने तक शुरू कर दिया, उस समय की तस्वीर भी अब आपको दिखा रहे हैं, हलदवानी की गलिया पत्थरों और इटों से पढ़ गई, अपनी जान बचाने के लिए पुलिस कर्मियों ने भी पत्थर उठा लिया अभी अभी दर्शुकों को, जरा ये बताएगे कि वहाँ पर जो मॉलाना है, वहाँ पर जो लोग है, वो शान्ती की अपील क्या कर रहे हैं? अभी तक जो हम गए थे, जो यहाँ पर जामा मस्जित है, वहाँ पर हम इमाम से मिलने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन कोई भी वहाँ पर मिलने के लिए सामने नहीं आया, और नहीं कोई मॉलाना इस वक्ते इस पूरे मसले पर बोलना चाहते हैं, कोई हलवारी में जो भी ल हो सकते हैं, तो कुल मिलना के अभी फिलहाल कोई भी ऐसा पक्ष सामने नहीं आया, जो इसे गलत है रहा है, या फिर वो अपने को यहाँ पर पिडिद बताए, तो कुल मिलना के यह कहना होगा कि अभी जब जाज शुरू होगी, तो पुलिस ने उन सभी से पूसाज करनी है जो इस के दाएरे में आएंगी और इसके अलावा साथ ही वो लोग जो यहाँ पर लोगों को सपोर्ट करते रजार आ रहे थे उपद्रवियों को उनको भी यहाँ पर घेरा बंदी करके पकड़ने की तलाश में इस वक्त पुलिस जूट गई है, जो लोग बढ़काने की को दिखाते हैं आपको यह सुपर एक्स्क्लोजिव गवाही इनके जो हेलमेट है उन पर भी यहाँ पर फून की निशान दिख सकते हैं आपको यह चोट जो लगी है इसे पूर से कैसे सब कुछ भूआ जा रहे है कितने बज़े आप तीन साड़े तीन बज़े करीब हम गये थे वहाँ पर तभी सही नोंने हम पर पथराव स्टार्ट क है dude किटने लोग गये थे यहां से जव लोन लोक आप लोग आपको ङेग है और पत्थर लगा कितने बज़े लेगा और कहा पर लगा ते में काफी पुलिस वाले थे और हम लोग थे और उपर से गली में गेर के पूरे सब लोग उपर से पत्थर भैंक रहे थे सार कोई बोतल कांच की बोतले मारे थे पत्थर मारे थे अच्छा बड़ी मुझकर से बचके आए जब ये भीड बेकाबू हो रही थी तो क्या ये इनने मारो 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 कर के इन बढ़ाओ इन्हें बढ़ा दूटी कर देख हमें के पता था हमारे साथ ऐसा हो जाएगा लग भक तीन-440 मिनिमम इसना था एक गली में अंले जो उन्हों ने लोग बुलाया देकर हम दस हजार पंस थे लोग के लोग ठर्वालों पत्तर बतलत बहुत तरह भर भर के फैक्स कर मार रहे हम लोग जैसे तरह से हम लोग अपने आपको बचा कर नहीं पहुंच गयता है और विरोध कब शुरू हो गया था तुर्थ तुरंटी हो गया था पहुंचते ही बाड़े सा उन लोग ना भगया धगडी पत्तर सत्तर मानने सुरू कर हम लोग की तरफ एक दम तो लगाता रहे नाउस भी कर रहा है वह भी हम लोग को बहुत को सब्सक्राइब अपने आपको बचाया लेकर उन लोगों नहीं छोड़ा उन लोगों पर पत्तरा सुरू कर दिया जया हैाlles MR लोग दिया सब्सक्राइब God पत्तर आपको सब्सक्राइब काराएब Busqu्ति मैं को सुरू क्वड़ा है, मैं है थे षी